So hey guys welcome my blog channel I hope आप लोग अच्छे होंगे और मेरा नाम है रोशनी। तो अभी मॉर्निंग का टाइम हो रहा है और ब्रेकफास्ट में आज मैं बनाने जा रही हूँ जवे मटर। और आज मैं शाम को हमने डिसाइड कर लिया था कि जवे मटर बनेंगे तो हम आज जवे मटर बनाएँगे और नाश्ते में हमारा ब्रेकफास्ट आज जवे मटर है। तो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ मैं कैसे बनाती हूँ तो आप लोग भी सीख लीजिए। अगर जिसको नहीं आता और जिसको नहीं पता है तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि जवे मटर होता क्या है। तो हम चलो चलते हैं मतलब एक कटोरी थोड़ा सा और ज़्यादा लूँगी। जवे हैं ये, जो कि मैं दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए ऐसे जवे होते हैं तो ये जवे हैं और अब ये ये हमारे भुने हुए हैं, फिर भी मैं इनको एक बार और भूनूँगी ताकि ये खिले खिले से बने। तो मैं इनको भी भूनूँगी और फिर इसके बाद ब्राउन ब्राउन हो जाएँगे, तब जाके मैं इसमें सब्ज़ी डालूँगी। और सब्ज़ी मैंने गाजर ली है, शिमला मिर्च ली है और ये है बीन्स जो मैंने काट के ले ले लिया है, पहले से काट लिया है, तो आप देख लीजिए। तो हम इसको अभी ऐसे रख देते हैं, थोड़ा सा गैस में तेज़ कर लेती हूँ। दोस्तों देखिए हमारे ये जवे हो चुके हैं ब्राउन ब्राउन बिल्कुल। तो अब मैं इसमें ना सब्ज़ी डालूँगी। तो अब मैं इसमें सब्ज़ी डालूँगी। मैंने ये जब वो भी लिए हैं मटर, ये मैंने मटर ले लिया है, फ्रोज़न मेरे पास रखी थी तो मैंने फ्रोज़न ले लिया है, धो लिया है। ये जम सी गई है, ठंडी थी ना तो इसलिए जम सी गई। तो पहले ये वाली मैं सब्ज़ी डाल दूँगी इसमें। अब ये मैं जो मटर ली थी ये वाली डाल दूँगी पहले। अब हमें इसे चला लेना है। और अब मैं ना थोड़े से कुछ मसाले, मतलब ये नमक नमक डालूँगी, अपने हिसाब से डालूँगी, ताकि जो जैसे मुझे खाना होता है वैसे ही डालूँगी। और ये लाल वाली मिर्च है जो कि मैं डाल देती हूँ, और हरी भी डालूँगी बट थोड़ी सी मैंने लाल भी डाल दी। और कुछ नहीं डालना है, ठीक है, बस नमक मिर्च।
ये जो हमने नमक डाला ये पानी छोड़ देगा, तो जो हल्की फुल्की नीचे लग रही होगी वो नहीं लगेगा। इसमें पानी भी डालना होगा, ऐसा नहीं है कि पानी नहीं डालना होगा, पानी भी डालना होगा। तो अब ये मैंने हरी मिर्च काट ली है, थोड़ी सी रख ली है, तो मैं इसको डा-, डाल दूँगी, ऐड कर दूँगी। और इसमें पानी थोड़ा सा पड़ेगा। ये जितना की सब्जी है उसी के ऊपर हल्का सा ऊपर आना चाहिए। हमें ऐसे कर लूँ, थोड़ी जो सब्जी है इसको फैला लेंगे। तो जैसा कि इसमें पानी आपको इतना भी ज़्यादा नहीं दिख रहा, कम भी नहीं दिख रहा, तो ये पानी इसके बराबर ही डालना है, ठीक है। जितना कि ये सब्जी है उतने ही आपको पानी डालना है। आपको किसी ऐसे बर्तन से बंद करना है ताकि जो अच्छे से, अ, बंद हो जाए, भाप ना निकले बाहर। ऐसे बर्तन से इसको ढक देना है, दस मिनट के लिए छोड़ देना है। मतलब लो पे करके, हल्की हाई भी नहीं होनी चाहिए, इतने लो भी नहीं होनी चाहिए, मीडियम साइज पे छोड़ देना है दस मिनट के लिए। तो दोस्तों मैं ना जवों को चेक कर लेती हूँ क्या हुआ है आखिर। तो आप देख सकते हैं मेरे जवे हल्का सा भी नीचे पानी है, तो पक चुके हैं, सब्जी भी ऑलमोस्ट पक ही चुकी है। इसमें मैं आपको एक चीज़ डालना भूल गई, अजवाइन वो डालते हैं छौंकने से पहले, सब्जी डालने से पहले। जैसा कि, अ, जब हम तेल डालते हैं फिर उसके बाद जीरा वीरा डालते हैं, वैसे ही अजवाइन डालनी होती है। फिर हम जवे डालते हैं, तो जवों को भूनना होता है। तो आपको पहले घी डालना है, फिर अजवाइन डालनी है, फिर आपको जवे डालने हैं। ज-, अजवाइन से बहुत अच्छी खुशबू आती है और टेस्ट भी लगता है अच्छा खाने में। और अब मैं इसमें ना लेमन डाल दूंगी ऊपर से, और ज़्यादा इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। तो ये मैंने ना लेमन ले लिया है, तो इसको मैं डाल दूंगी, ठीक है। बीज इसके निकाले ना, मैंने निकाला था बट इसमें और भी बीज है, इसमें भी गिर गया है। मैंने ना लेमन डाल दिया है और अब इसको ढक देना है। और थोड़ा सा मैंने तेज़ कर दिया है गैस को, और अच्छे से पक जाएगा। जो पानी है वो थोड़ा सा सूख जाएगा। और आप देख सकते हैं कि अच्छे से हमारा सब्जी दिख रही है। अब देख लीजिए।
तो मैं इसको ढक देती हूँ पाँच मिनट के लिए, थोड़ा सा तेज़ करके गैस को, फिर हम चेक करें। तो दोस्तों हम चेक कर लेते हैं अपने जवे मटर को। तो हमारे ये जवे मटर बन के रेडी हो चुके हैं, खिले खिले से बने हैं। तो दोस्तों मेरे ये जवे मटर हो चुके हैं। मैं बस दो तीन मिनट के लिए इसे ढक के बंद करके गैस को भी ऑफ़ कर दूँगी। बंद करके मैं ढक के रख दूँगी इसको, ताकि ये जो नीचे हल्का सा जो चिपक जाता है वो सारा छूट जाए। तो दोस्तों मैं चेक कर लेती हूँ, मेरे जवे हो चुके हैं। तो मेरे ये जवे जो हल्के फुल्के लग गए थे वो निकल चुके हैं अच्छे से। अब जैसे कि देख पा रहे हैं, ये देखिए बिल्कुल खिले खिले से बने हैं। तो अब मैं ये इसको एक बोल में निकाल लेती हूँ। तो दोस्तों मैं एक बोल में इसको निकाल लेती हूँ अच्छे से। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरे जवे मटर रेडी हो चुके हैं। आप घर पे ज़रूर ट्राई करिए, खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। और इस पर हम लोग मूँगफली हरी चटनी से खाते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और मेरा सब मतलब जो ब्रेकफास्ट है वो भी पसंद आया होगा। और आपको मिलते हैं ऐसी नई वीडियो में। आपको अभी के लिए तो बाय बाय, और लाइक और सब्सक्राइब कर देना। और आप मुझे बताइएगा कहाँ कहाँ से आप लोग देखते हैं, ठीक है। बाय दोस्तों।